जी, जैसा कि आप देख रहे हैं इस किताब का नाम है कर्फ़्यू, और कर्फ़्यू सब सबको पता है कि कर्फ़्यू मतलब दहशत होता है और डर। इसके अलावा हम कर्फ़्यू से और अपने आप को किसी भी तरह से सोच नहीं सकते हैं। लेकिन इसके जो लेखक हैं डॉक्टर मनोज, उन्होंने इसको इतनी खूबसूरती से लिखा है कि कर्फ़्यू शब्द जो डर और भय होता है वो शायद निकल सके। और इन, इस इन लेखक के बारे में बता दें आपको, डॉक्टर मनोज जो हैं उन्होंने ज़्यादा जो कहानियाँ लिखी हैं वो पत्रकारिता और रेडियो के लिए लिखी हैं। प्रिंट में इनकी कहानियाँ बहुत कम हैं। कुछ कहानियों का संग्रह है, उस कहानियों के संग्रह में से ये एक कहानी है। किताब जो लिखी गई है बिल्कुल सरल भाषा में लिखी गई है और इसको हमको लगता है कि 12 साल से लेके और किशोरों, किशोर किशोरियों और बड़ों को भी ये किताब पढ़नी चाहिए। और समझने में या भाषा को जानने में कहीं पे कोई भी शब्द ऐसा आपको नहीं मिलेगा जिसका आपको लगे कि इसका हमको मीनिंग नहीं पता है। तो काफ़ी सरल ढंग से लिखा है और जो चित्रण उन्होंने किया है वो आपको लगेगा कि सारा कुछ आपके आँख के सामने से गुजर रहा है। आपको लगेगा नहीं कि आप ये पढ़ रहे हैं, आपको लगेगा कि जब उस जहाँ पे कर्फ़्यू वाला इलाका उन्होंने दिखाया है, आपको लगेगा आप किसी खिड़की से खड़े होके वो दृश्य देख रहे हैं। इस तरह का उन्होंने इसमें लेखनी का अपने जो है विस्तार किया है। जैसे कि हमने बात की कि हमेशा जब सैनिकों को देखते हैं हम तो हमारे अंदर उनसे भय व्याप्त होता है, लेकिन आप देख सकते हैं इसमें कि सैनिक कैसे बैठ के बाहर खाना खा रहा है और वो हमारी सुरक्षा के लिए लगे हुए हैं और कितने सुकून से खाना खा रहे हैं, उनको बिल्कुल भी नहीं है घर के अंदर हैं बाहर हैं। और उसके साथ सबसे खूबसूरत जो इस किताब का दृश्य है आप ये देख सकते हैं, इस एक पूरे पेज में उन्होंने पूरे कश्मीर को जैसे उतार दिया हो, पूरे मानवता को उतार दिया हो। सेना बाहर है और जो नागरिक हैं वो घर के अंदर हैं और जो सेना है वो दूसरे राज्य की है और ये कश्मीर के लोग हैं, दोनों एक दूसरे की भाषा नहीं जानते, बट इनके अंदर बिना भाषा के भी इस तरह के व्यवहारिक उनके संबंध हो गए हैं कि आप देख सकते हैं यहाँ एक सिपाही है वो बच्चे के साथ बॉल खेल रहा है और एक सिपाही है जो घर में टीवी देख रहा है और उनके जो सीनियर हैं वो इस चीज़ को देख रहे हैं, बट उसके बाद भी उनके सीनियर ने उनको कोई पनिशमेंट नहीं दिया। तो ये आप एक सेना के मानवीय मूल्य को भी समझ सकते हैं। इस किताब में ये भी दर्शाया गया कि सेना हमेशा क्रूर नहीं होती है। तो ये इस किताब का सबसे अच्छा चित्र रहा जो आपको दर्शाता है कि सेना आपके साथ के लिए है और आपको उनको समझना चाहिए।
अगर आप देखें तो अभी ज़्यादा नहीं 2014 से अगर आप देखें तो यूपी में लगभग जो ऑफिशियल आंकड़े आए हैं 2000 से ज़्यादा दंगों के ऑफिशियल रिकॉर्ड सरकार ने घोषित किए थे। तो आप समझ सकते हैं कि दंगे के बाद क्या होता है, कर्फ़्यू। तो ये कर्फ़्यू शब्द से काफ़ी परिचित हैं लोग और कर्फ़्यू का मतलब दहशत। तो अगर इन जगहों पे अगर हम इस किताब का इस्तेमाल करें और बच्चों के साथ साथ बारह साल के ऊपर के बच्चों के साथ अगर इस किताब का इस्तेमाल करें और जो बड़े हैं, जो वहाँ के नागरिक हैं, उनके साथ भी इस किताब का इस्तेमाल करें तो हम एक जो दहशत का माहौल है, जो ज़बरदस्ती का बनाया हुआ है, उसको हम ख़त्म कर सकते हैं। और ये केवल यूपी में ही नहीं है, ये भारत में कहीं भी अगर इस तरह के कर्फ़्यू के दौरान जो हिंसा, जो दहशत का माहौल बनाया जाता है, प्रशासन द्वारा बनाया जाता है, कुछ अफवाहें उड़ाई जाती हैं, कुछ मीडिया द्वारा फैलाया जाता है, उससे बचने के लिए ये अगर हम लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करें तो काफ़ी हद तक स्थिति काबू में रह सकती है। जी, इसमें जैसे कर्फ़्यू शब्द हमारे जैसे ही हम सुनते हैं तो हमको लगता है कहीं गोली चल रही होगी, कहीं आगजनी हो रही होगी, कहीं बसें जल रही होंगी। बट इस किताब में कहीं भी एक भी हिंसा की घटनाओं का जिक्र नहीं किया गया है। साथ में इसमें ये दिखाया गया है कि कैसे सेना जो है वो नागरिकों के साथ मित्रवत संबंध रखती है और कैसे एक सिपाही बच्चे के साथ बॉल खेल रहा है, कैसे एक सिपाही घर में जो है छुप के जो है चित्रहार देख रहा है, टीवी देख रहा है। तो बहुत अच्छा उन्होंने चित्रण किया है और एक पड़ोसी अपने पड़ोसी को खाना पहुंचाना चाहता है जो कि उस समय कर्फ़्यू के समय नहीं था, तो एक सिपाही उस खाना को पहुंचाने के लिए तैयार हो जाता है। तो ये एक अपने आप में खूबसूरती दिखाई गई है। और सबसे बड़ी बात इसमें और दिखाई ये दर्शाया उन्होंने कि इन जो सैनिकों के जो मेजर हैं उन्होंने ये सारी घटनाएँ देख ली कि ये सिपाही बच्चों के साथ खेल रहे हैं और ये इस तरह की इनकी मदद कर रहे हैं, वो उनको वार्निंग देता है बट उनको कोई पनिशमेंट नहीं देता है। तो ये हम सेना के मानवीय मूल्यों को भी समझ सकते हैं कि सेना भी हमेशा क्रूर या निर्दयी नहीं होती है, वो भी हमेशा मानव मानवीय मूल्यों के साथ होती है। लेकिन जब इस तरह के लोग उनका इस्तेमाल करते हैं और उनको हिंसक बनाने पर मजबूर करते हैं, तब वो चीज़ें जो हमारे जहन में आती हैं कर्फ़्यू को लेके, तो शायद वो अलग पार्ट होते होंगे। लेकिन इस कर्फ़्यू में जो उन्होंने दर्शाया है वो बिल्कुल मानवता को देख देखते हुए दर्शाया है और जो बिल्कुल सत्य है।